बहुत से पेरेंट्स मुझे पूछते हैं कि हमारा बच्चा बहुत गुस्सा दिखाता है और हम ये जब बच्चा गुस्सा दिखाता है तो हम इसके बारे में क्या कर सकते हैं और इसे कैसे डील करना चाहिए। तो सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि गुस्सा एक बहुत नॉर्मल ह्यूमन इमोशन है और बच्चों में बहुत से टाइम गुस्सा होता है एक तरीके से उनके डिफ़िकल्ट इमोशंस को हैंडल करने का। मतलब बच्चों को हुआ कुछ और है और वो भावनाओं को नहीं समझ पाने की वजह से वो गुस्से की तरह निकलता है या ज़िद की तरह निकलता है। तो सबसे पहला रूल पेरेंट्स होने के तौर पे ये है कि जब बच्चा ज़िद कर रहा है या गुस्सा दिखा रहा है, चाहे वो दो साल का हो, पाँच साल का हो या पंद्रह साल का हो, तब आपको उसकी ज़िद या गुस्से को गिव इन नहीं करना है, उसके आगे नहीं झुकना है। ये सबसे पहला कायदा है, क्योंकि एक बार अगर आपने ज़िद पूरी कर ली या गुस्से को गिव इन कर दिया तो फिर एक मैसेज जाता है कि इसी तरह से माँ बाप से चीज़ें हम करवा सकते हैं और बच्चा दोबारा और भी ज़्यादा लंबे समय तक ज़िद करेगा। तो सबसे पहला कायदा है कि ज़िद करे या गुस्सा करे बच्चा, तब आपको कुछ भी नहीं करना है। दूसरा कायदा है कि जब गुस्सा कर रहा है बच्चा तो आपको सामने गुस्सा नहीं करना है, आपको उसको कन्फ्रंट नहीं करना है, क्योंकि बच्चा जब गुस्से में होता है तो बच्चा खुद डिसरेगुलेट होता है, वो लॉजिकली कुछ समझने की क्षमता नहीं रखता है, वो अपने आप को भी समझ नहीं पा रहा है और उसको कई बार खुद भी नहीं पता चल रहा है कि वो क्यों ये कर रहा है। तो इसके सामने अगर आप सामने पड़ जाओ, या तो उसको दबाओ, या तो उसको समझाओ, या तो उसको मनाओ, कई बार इसमें से कुछ भी काम नहीं आता है। तो ऐसी परिस्थिति में दूसरा पॉइंट याद रखिए कि जब बच्चा गुस्सा और जिद कर रहा है तो उसके सामने नहीं होना है, उसको कन्फ्रंट नहीं करना है। इसी परिस्थिति में या तो आपको बच्चे के साथ आ जाना है या तो बैक ऑफ करना है। अब अगर बच्चा छोटा है, समझो दो से आठ साल का है, तो अगर बच्चा गुस्सा कर रहा है, जिद कर रहा है, तो तब आपको कुछ बोलना नहीं है, क्योंकि तब बोलने का कोई भी फायदा नहीं होगा। उस परिस्थिति में बच्चा ना सुन सकता है ना कुछ लॉजिकली समझ सकता है। तो आपको तो सबसे पहले शांत रहना है, बच्चा जो भी बोल रहा है उससे ट्रिगर नहीं होना है और बच्चे के पास आके या तो उसका हाथ पकड़ना है, उसके सर पे हाथ फेरना है, उसके पीठ पे हाथ रब करना है, या तो उसको हग करना है। जो भी तरीका आपको सही लगे, क्योंकि रिसर्च ये बताता है कि जब बच्चा स्ट्रेस में है, गुस्से में है, तो फिजिकल टच बहुत पावरफुल है उसको शांत कराने के लिए। तो फिजिकल टच से आप बच्चे को शांत करा सकते हो। अगर ये टीनेजर है तो ऑब्वियसली फिजिकल टच उसको नहीं अच्छा लगेगा, तब आप दूसरा तरीका यूज़ कर सकते हो। और दूसरा तरीका ये है कि आपको बच्चे के साथ बैठना है, कुछ भी बोलना नहीं है, पर अपने आप से आपको डीप ब्रीदिंग करना है और जो भी बच्चा कह रहा है, जो भी गुस्सा निकाल रहा है, उसको चुपचाप शांति से उसके साथ रह के सुनना है या देखना है।
ना उसको सपोर्ट करना है, ना उसको अपोज करना है। बट जब आप deep breathing, heart focus breathing या एब्डोमिनल ब्रीदिंग करते हो तो आपकी एक एनर्जी फील्ड एक शांत वेव्स या शांत एनर्जी फील्ड क्रिएट करती है। और बच्चा जो है जब वो आपके एनर्जी फील्ड में बैठा है तो वो उसको भी इफेक्ट करता है। बच्चे में मिरर न्यूरॉन्स होते हैं, बच्चा बचपन से ही डिज़ाइन इस तरह से होता है कि वो माँ बाप को अनकॉन्शियसली इमिटेट करता है। तो जब आप शांत रहते हो, स्लो ब्रीथिंग करते हो, आपका बॉडी लैंग्वेज रिलैक्स्ड है, तो बच्चा ऑटोमेटिकली थोड़ी ही मिनटों में रिलैक्स हो जाता है, उसका भी ब्रीदिंग कम हो जाता है, उसका भी हार्ट रेट कम हो जाता है। और जब बच्चा शांत हो जाए उसके बाद आपको समझना है कि उसमें मामला क्या है, उसकी ज़िद अगर पूरी उसको क्यों करनी है, ज़िद क्या है, ज़िद के पीछे का कारण क्या है, ये सब समझना है। और जब आप शांति से बातचीत करो तभी आपको उसकी ज़िद पूरी नहीं करनी है, बट ज़िद के पीछे का कारण क्या है उसको समझा सकते हो। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जब बच्चा शांत हो जाए, जब वो उसका हार्ट रेट कम हो, उसका बॉडी स्ट्रेस में नहीं हो, तभी बच्चा आपकी बात समझ सकता है, लॉजिकली सोच सकता है। तो उस स्थिति में बच्चे को लाने के लिए शब्द की ज़रूरत नहीं है, उस स्थिति में बच्चे को लाने के लिए आपको उस स्थिति में पहले रहना है। अगर वो टीनेजर है, बच्चा नहीं है, तो आप उसके साथ शांति से बैठो, उसकी बात सुनो, पर्सनली मत लो, ट्रिगर मत हो, सिर्फ ब्रीदिंग करो और सुनो। अगर वो बोले कि आप मेरे साथ मत बैठो तो आप ज़रूर उसको स्पेस दीजिएगा, क्योंकि टीनेजर्स को कई बार कूल डाउन होने के लिए स्पेस चाहिए होती है। तो बच्चे को कूल डाउन होने दीजिए, उसके बाद उसके साथ बातचीत करिए। तो ये अलग-अलग तरीके हैं बच्चों, जब बच्चे गुस्सा करते हैं या ज़िद करते हैं तो उनको हैंडल करने के। ये positiveparenting के उसमें आता है। सबसे इजी शॉर्टकट है, जब बच्चा गुस्सा कर रहा है तो आप सामने गुस्सा करो, जब बच्चा चिल्ला रहा है तो आप ज़ोर से चिल्लाओ। पर यह समझना ज़रूरी है कि अगर आप जो चीज़ करते हो बच्चा वही सीखता है और वही भाषा समझता है और वही भाषा वो आगे चलाएगा। तो आपको समझना है कि आप बच्चे के आगे कौन सी भाषा बोलना चाहते हो। अगर बच्चा देखता है कि पेरेंट होने के तौर पे आप शांत हो, आप रेगुलेट हो, कितना भी बच्चा गुस्सा दिखा रहा है, अगर आप शांत रह पाते हो तो बच्चा वो भी अनकॉन्शियसली आपसे सीख रहा है। और बच्चा ये भी सीखेगा कि कोई भी परिस्थिति में हम शांत रह सकते हैं और चीज़ें सॉल्व कर सकते हैं। तो आई होप कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल रही। आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने खुद मेरे बच्चों के साथ ये ट्राई किया है। जब वो डिसरेगुलेटेड होते, गुस्सा होते, तो मैं हमेशा या तो उनको फिजिकल टच देती हूँ, या तो शांति से उनकी बात सुनती हूँ, या तो बैक ऑफ करती हूँ। और ये तीनों तीनों चीज़ें काम आती है। जब वो शांत हो जाए तो आप ज़रूर उनसे बैठ के बात कीजिए और अपना पॉइंट समझाइए और उनका पॉइंट समझिए।
आप ज़रूर ये ट्राई कीजिएगा। कई बार पहली बार में नहीं काम आए, दूसरी बार, तीसरी बार ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर comments में बताइए अगर इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। एक बार में नहीं होगा, शायद दो तीन बार लगेंगे, बट आपको अपने आप पे काम करना सबसे ज़रूरी है। अगर आप शांत रह पाएँ, अगर आप प्रैक्टिस करें ब्रीदिंग का, heart focus breathing, abdominal breathing, coherent breathing, तो आप बच्चे क्या, कोई भी स्थिति में कोई भी इंसान अगर गुस्सा दिखा रहा है तो आप अपने आप को रिस्पेक्टफुली शांति से मैनेज कर सकते हो और ये इससे आप पावरफुल फील करते हो, ना कि पावरलेस। और comments में ज़रूर मुझे बताइएगा कि क्या ये आपके लिए वर्क हुआ कि नहीं।